Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So आज के सिलेक्शन में हम बात करेंगे question hour के बारे में, बिकॉज चौदह सितंबर से पार्लियामेंट में Monsoon Session स्टार्ट हो रहा है होने जा रहा है एंड कोरोना पेंडेमिक के बीच में ये बीच में ये सेशन होगा। सो गवर्नमेंट ने कुछ चेंजेस किए हैं। सो पार्लियामेंट के सेशन से question hour और जो zero hour है उसको हटा दिया गया है। सो जानेंगे इस लेक्चर में कि आखिर ये क्वेश्चन और zero hour क्यों हो, क्या होते हैं और इनका क्या यूज़ होता है and other related aspects of this topic. So this is the cut out of the news article. So इसमें लिखा है कि government skip question hour during the monsoon monsoon session. So इसकी वजह से जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं जो वो काफ़ी ज़्यादा इस पर अपना वो दे रही हैं कि आखिर गवर्नमेंट ने ऐसा क्यों, बिकॉज अगर question hour हटा दिया था तो हम गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज नहीं कर सकते और गवर्नमेंट से हम क्वेश्चन नहीं पूछ सकते कि या कि आखिर ये पहले जो कोरोना में जो बाकी जो चीज़ें चल रही हैं तो आखिर गवर्नमेंट ने ऐसे आखिर किस आखिर किस तरीके से कोरोना को टैकल किया। सो बिकॉज अगर question hour हट जाएगा तो अपोजिशन पार्टी गवर्नमेंट से क्वेश्चन नहीं पूछ सकती। सो न्यूज़ में यह है। सो न्यूज़ में क्या है कि लोकसभा एंड राज्यसभा सेक्रेटरीज इसको करते हैं। उन्होंने लोकसभा राज्यसभा के सेक्रेटरी ने उन्होंने नोटि नोटिफाई किया है कि there is no question hour during the monsoon session of the parliament और which has been translate into September, जो कि Monsoon hour जो Monsoon Session जो चलेगा वो सितंबर 14 से 1 अक्टूबर तक चलेगा। सो और जो in the view of COVID nineteen pandemic and that zero hour will be restricted in both houses. So question hour and और zero hour दोनों ही दोनों ही हाउस में, दोनों हाउस मतलब पार्लियामेंट तीन चीज़ों से मिलकर, प्रेसिडेंट, लोकसभा और राज्यसभा, और लोकसभा राज्यसभा पार्लियामेंट का ही एक पार्ट है। सो question hour सो दोनों इसी इसी, इसी वजह से दोनों बोथ हाउसेज में इन zero hour question hour को दोनों में रेस्ट्रिक्ट किया। सो इस वजह से अपोजिशन एमपी जो है have criticise the move as saying that they will lose the right of question of the government. So इसी वजह से एमपी जो अपोजिशन एमपीज हैं इस वो इस मूव को क्रिटिसाइज कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि इस मूव से वो अपना राइट खो रहे हैं कि गवर्नमेंट से क्वेश्चन नहीं पूछ सकते। और इसी चीज़ इसी टॉपिक पर या इसी इशू पर जो शशि थरूर जो भी जो कि एमपी हैं केरला केरला के तिरुवनंतपुरम से, उन्होंने इस पर टॉपिक इस टॉपिक पर अपना कमेंट किया है कि questioning the government is the oxygen of parliamentary democracy. So इस चीज़ पर और उन्होंने कमेंट किया है। तो उन्होंने बोला है कि ये चीज़ वो काफ़ी वो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के लिए ठीक नहीं है, because questioning the government is the oxygen of the parliamentary democracy, जो कि काफ़ी अच्छा रहता है। सो, इस टॉपिक से को जानने से पहले ये देखना चाहिए कि जो पार्लियामेंट में जो प्रोसीडिंग होती है वो किस तरीके से होते हो। सो, 11 बजे से पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग स्टार्ट होती है। सो, 11 से 12 बजे के बीच में जो पहला जो आवर होता है उसी को question hour बोलते हैं। सो, उस question hour के बाद जो सेकंड आवर होता है उसको बोलते हैं zero hour. सो इस question hour में गवर्नमेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, government in the check represent the people. So in question, इस question hour में गवर्नमेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, zero hour में रिप्रेजेंट पीपल से उन ए, एक जो उन और भी तरीके क्वेश्चन पूछे बिना किसी वो ऑलरेडी नोटिस दिए हुए। सो ग्यारह से मतलब जो पहला first hour is the question hour, then second hour is is called zero hour. So इसी वजह से और देन इसका जो इस ग्यारह से बारह question hour गए, तो बारह से गए zero hour, then lunch एक से दो बजे तक लंच का टाइम होता है। देन ऊपर से फिर इसमें सबसे ज़्यादा लोकसभा है जो कि छः बजे तक इसमें प्रोसीडिंग होती है, लेकिन राज्यसभा है जो कि पाँच बजे तक इसमें प्रोसीडिंग होती है, मतलब सबसे ज़्यादा लंबी लोकसभा चलती है। सो इस चीज़ को याद रखना। सो question hour क्या होता है? So first hour of every parliament is sitting of slotted for the question hour. जो मैंने पहले उसी पिक में बताया था कि first hour of the every parliament is called the question hour. So पहला, पहला आवर को ही question hour बोलते हैं। हाउएवर सो इसमें लिखा है कि 2014 में the question hour was shifted in the Rajya Sabha from the ग्यारह से बारह बजे के बीच में। कोई सो जो दो हज़ार चार, दो हज़ार चौदह से question hour को राज्यसभा में ग्यारह से लेकर बारह बजे तक शिफ्ट कर दिया, जो पहले, पहले बाद में था। सो इसी वजह से so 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 during this one hour member of parliament जिसको एमपीज बोलते हैं ask question to the minister and hold them accountable for the function of their ministry. So जो एमपीज होते हैं वो एमपीज वो मिनिस्टर से क्वेश्चन करते हैं और, और, और उनसे क्वेश्चन करते हैं उनकी मिनिस्ट्री के बारे में कि आखिर काम कैसे चल रहा है, आखिर बिकॉज एमपी जो कि मिनिस्टर होते हैं वो उन वो पार्लियामेंट के लिए अकाउंटेबल होते हैं। सो इस वजह से उनसे क्वेश्चन पूछते हैं गवर्नमेंट से आखिर किस चीज़ पर कैसे वर्क कर चल रहा है, अगर कहाँ वर्क की कमी है। सो इसी वजह से सो ये question question the minister and hold them accountable for the functioning of their ministry. So इसी वजह से वो मिनिस्टर अकाउंटेबल होते हैं। देन इसके बाद questioning can also be asked to the private member also. जो क्वेश्चन जो है वो प्राइवेट मेंबर से भी पूछे जाते हैं, बिकॉज एमपीज और प्राइवेट मेंबर वो होते हैं जो एमपीज, जो MPs who are not minister, private member जो, जो कि एमपीज हैं मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बट वो मिनिस्टर नहीं है, सो उनको प्राइवेट मेंबर बोलते हैं। प्राइवेट मेंबर से भी question hour मतलब क्वेश्चन किए जा सकते हैं। एंड इसमें एक चीज़ है कि presiding officer of the both houses, presiding officer both house में लोकसभा का प्रिसाइडिंग ऑफिसर स्पीकर होता है और राज्यसभा का प्रिसाइडिंग ऑफिसर चेयरमैन होता है। सो, और इसमें एक मेन बात इसमें याद रखना कि राज्यसभा का जो चेयरमैन होता है वो राज्यसभा का चेयरमैन, चेयरमैन ही वाइस प्रेसिडेंट ऑफ INDIA को ही राज्यसभा का चेयरमैन बोलते हैं, और जो कि डिफेक्टो होता है। मतलब जब अगर राज्यसभा सॉरी जब INDIA के वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव इलेक्शन या चुनाव या इलेक्शन करते हैं वो डिफेक्टो ही राज्यसभा के चेयरमैन ही बन जाते हैं। सो, ये चीज़ माइंड में याद रखना। So presiding officer of the both houses are the final authority with respect to conduct the question hour. So जो दोनों हाउस के जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर उनकी वो पूरी फाइनल अथॉरिटी है, वो ही वो question hour को कंडक्ट करते हैं।
So question hour the three kind. So question hour जो question hour में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो तीन तरह के होते हैं। एक होते हैं starred question, like starred question मतलब जो कि इसमें स्टार्ट क्वेश्चन में आप ओरली आंसर दे सकते हैं, सप्लीमेंट्री क्वेश्चन कैन फॉलो। और इस, इस, इस स्टार्ट क्वेश्चन में आप सप्लीमेंट्री क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, मतलब इसमें ओरली आप क्वेश्चन आंसर चलते हैं और इसके अलावा सप्लीमेंट्री क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। Then second is unstarred question. Unstarred question का मतलब इसमें जो आप क्वेश्चन पूछेंगे तो उसका आंसर रिटर्न में आएगा, बट इसमें सप्लीमेंट्री क्वेश्चन अलाउ नहीं है, मतलब इसमें एक बार में एक ही क्वेश्चन और जो भी इसका उस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो रिटर्न में देना होगा। देन ये फिर आता है थर्ड इज इस शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन। इस शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन का मतलब ये है कि जो इसमें एक लेस देन जो नोटिस क्वेश्चन पूछने से पहले उसमें एक नोटिस देना पड़ेगा लेस देन टेन डेज, तो दस दिन से पहले पहले, मतलब मिनिमम दस दिन होंगे, मिनिमम दस दिन से पहले एक नोटिस देना पड़ेगा क्वेश्चन पूछने से पहले। सो उसी को शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन है और उसका जो आंसर होगा वो आपको वो उसमें जो आंसर होगा वो ओरली मिलेगा। सो इसका मतलब ये है। सो द लिस्ट, सो जो लिस्ट आती है, जो लिस्ट है जो कि starred question, starred and short notice question and the question to private members, और जो होते हैं वो प्रिंट वो अलग अलग डिफरेंट कलर में वो प्रिंट करते हैं। सो कि जो कि green, white, light pink, yellow colour respectively distinguish, because इन अलग अलग कलर से उनको डिस्टिंग्विश किया जा सकता है और उन कलर से उनको पहचाना जा सकता है। So starred question, unstarred question, short notice question और क्वेश्चन जो कि प्राइवेट मेंबर से पूछा वो अलग अलग डिफरेंट कलर में होते हैं। सो, जो question hour जो होता है जो दोनों हाउसेज में होता है वो सो और सारे ऑल डे वो है all days of the session, जो सेशन के जितने भी सारे सारे दिन में ये question hour होता है। बट there are two days, मतलब उसमें एक एक्शन है कि दो दिन कुछ दो, एक से दो दिन होते हैं जिन्होंने एक question hour होता है। वो कौन से दिन होते हैं? पहला दिन वो जो है प्रेसिडेंट की स्पीच होती है, जब लोकसभा का जो न्यू लोकसभा जो होती है, beginning of the new Lok Sabha, तो उसमें फर्स्ट पहली जो मीटिंग होती है तो उस मीटिंग में प्रेसिडेंट स्पीच देते हैं। सो इस स्पीच में question hour नहीं होते हैं। सेकंड जब बजट पास होता है तो बजट के दिन on the day of finance minister present है, जब बजट प्रेजेंट होता है उसमें, सो उसमें भी ये question hour नहीं होता। सो इस चीज़ को आप माइंड में रखना, बिकॉज यूपीएससी का पार्लियामेंट का जो चैप्टर है लक्ष्मीकांत का सेकंड ट्वेंटी सेकेंड चैप्टर का पार्लियामेंट, वो काफ़ी फेवरेट टॉपिक है यूपीएससी का और इसमें हर साल से मिनी हर साल मिनिमम दो क्वेश्चन तो आते ही हैं। सो इस चीज़ को माइंड में याद रखिएगा। सो question hour के बाद है zero hour. Zero hour unlike, so इसमें पढ़ेंगे कि unlike the question hour, zero hour is not a mention in the rule of procedure. Because question hour rule of procedure में मेंशन था पार्लियामेंट की, बट zero hour मेंशन नहीं, बिकॉज zero hour INDIA की इन्वेंशन है। सो zero hour INDIA ने मेंशन किया, खुद नहीं ने किया है। So thus it is informal device available to the member of parliament to raise the matter without any prior notice. So इसको zero hour में इस, इस zero hour मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो एमपीज होते हैं वो बिना किसी नोटिस प्रायर नोटिस के क्वेश्चन कर, कर सकते हैं। सो इसका ये मीन है zero hour का। सो, जो zero hour जो होता है वो start immediately after the question hour. जो zero question hour के इमीडिएटली स्टार्ट हो जाता है and the last until the agenda of the day. जो एजेंडा ऑफ डे मतलब इसमें पिक में आप देखिए, हाँ इस पिक में जो question hour के बाद और वो इसमें जो लंच, लंच के बाद जो ये गवर्नमेंट के जो बिजनेस है, सो यहाँ से इस टाइम पीरियड का और ये question hour के टाइम पीरियड, इन दोनों टाइम पीरियड का जो बीच में उसको zero hour बोलते हैं। सो गवर्नमेंट का जो बिजनेस से पहले जो एजेंडा होता है उससे पहले और question hour के इमीडिएटली बाद ही क्वेश्चन वो zero hour की zero hour स्टार्ट होता है। सो zero hour जो कि बता दिया था इसमें रेगुलर, जो कि रेगुलर बिजनेस जो एजेंडा ऑफ द मतलब रेगुलर जो बिजनेस होता है of the house, regular business of business of the house में चलता है उसी के जस्ट पहले। So in other words the time gap between the question hour and the agenda is known as the zero hour. So जो मैंने बताया था पहले, जो वो टाइम गैप जो कि question hour और जो एजेंडा है उसके टाइम गैप में जो टाइम बीच में जो आया उसी को zero hour बोलते हैं। सो इसमें और so it is Indian innovation जो मैं पता है, जो Indian innovation in the field of parliamentary procedure and has so and has been existent in the since nineteen sixty, जो ये जो कि ये 1962 से एग्जिस्टेंट में आया। सो ये याद रखना कि zero hour INDIA की इनोवेशन है, ना कि और ना ये और ना ये रूल ऑफ प्रोसीजर में मेंशन है। सो, इस चीज़ का इम्पैक्ट, इम्पैक्ट क्या होगा अगर zero hour क्वेश्चन को अगर सस्पेंड करते हैं। सो, ये because, because over the last 70 year MPs have successfully use the parliamentary device of question hour to shine a light on the government functioning. So और एमपी जो होते हैं वो question hour का यूज़ करते हैं ताकि गवर्नमेंट को क्वेश्चन कर सके। ये, ये गवर्नमेंट क्वेश्चन करेंगे तो उससे पता चलेगा कि गवर्नमेंट किस तरीके से काम कर रही है। अगर कोई भी because अगर there because their question have expose the financial irregularity, जो अगर कोई भी फाइनेंशियल इरेगुलरिटी होगी तो वो एक्सपोज होगी and the broad data information regarding government function in the public domain. और जो भी फाइनेंशियल इरेगुलर जो फाइनेंशियल इरेगुलरिटी चल रही हैं तो उससे रिलेटेड जो भी डेटा या जो भी इंफॉर्मेशन है वो पब्लिक डोमेन में आएगा। सो इसी वजह से question hour काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है और इसी वजह से पार्लियामेंट डेमोक्रेसी question hour और भी, और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। And with the and with the broadcasting of question hour since 1991, तो question hour has become the one of the most visible aspect of the parliament function. जो question hour जब भी पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग होती है तो उसमें मोस्टली पार्ट question hour वाला पार्ट देखा जाता है। सो इसी वजह से तो सिंस 1991 से question hour has become most visible aspect of the parliamentary function. So इसी वजह से पार्लियामेंट फंक्शन का मोस्ट विजिबल एस्पेक्ट बन जाता है। And with the suspension, so अगर इसकी इसके सस्पेंशन के बाद opposition would lose the right to question the government. So अगर जब, जब question hour सस्पेंड होता है तो अपोजिशन के पास वो अपना राइट, राइट खो देती है क्वेश्चन गवर्नमेंट को क्वेश्चन करने का। And also the minister are not, not liable to the reply to issue raise during the zero hour. और मिनिस्टर भी लाइबल नहीं होता, जो भी बीच में जो जब question hour होता है कुछ इशू रेज किए जाते हैं उसको क्वेश्चन किया जाता है मिनिस्टर। सो अब जब सो अब जगह सो अब जो question hour नहीं होगा, zero hour नहीं होगा, तो मिनिस्टर फिर लाइबल भी नहीं होगा। सो इस वजह से ये इससे इससे पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी पर इम्पैक्ट पड़ता है। सो, इससे पहले भी वो काफ़ी सारे सेशन में question hour को सस्पेंड किया गया, like they had only four as special session है जिसमें there is no question hour, जिसमें question hour नहीं थे। लाइक और इसमें सेशन के नाम नंबर दे रखे जिसमें थर्टी थर्ड सेशन था जो कि नाइनटीन सिक्सटी में, देन नाइन्टी थर्ड सेशन जो कि nineteen seventy five, then ninety eight session जो कि नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में, देन नाइन्टी नाइन सेशन जो कि नाइनटीन नाइन्टी जो कि नाइनटीन सेवेंटी सेवन सेशन में हुआ था। जो देर वाज सो इन चारों सेशन में कोई भी नो question hour नहीं था। और बिकॉज इनमें एक इसमें कुछ इनके रीज़न भी दे रखे हैं। सो इसमें इसमें एक स्पेस पर जो कि इसमें रेस्पेक्टली इसमें रीज़न दे रखे हैं कि पासिंग हुआ स्टेट ऑफ बजट जो कि ओडिशा में जब स्पेशल पर्पज आया था तो इस वजह से हुआ। देन सेकंड वाला इमरजेंसी के टाइम में हुआ था, देन थर्ड वाला फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ था तो इसी वजह से नहीं हुआ था question hour. Then last one is president rule जब लगा था तमिलनाडु में और नागालैंड में, तो ये चार रीज़न दे रखे थे चार टाइम जब वो question hour को सस्पेंड किया गया था। बट इस बार इसमें कोई रीज़न नहीं देगा, अगर रीज़न दे रखा है तो सिर्फ कोरोना का ही रीज़न, जो कोरोना वायरस का जो चला अभी पेंडेमिक चला है तो अभी यही रीज़न बताया है। सो या सो वे फॉरवर्ड इसमें दे रखी, अगर इससे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, आगे क्या हो सकता है। So so questioning the government is the oxygen of parliament democracy जो बोला गया था। So since the government is accountable to the parliament, जो गवर्नमेंट जो कि अकाउंटेबल है पार्लियामेंट के लिए, the parliament proceeding mean to hold the government accountable and should not be suspended और curtailed as it will go against the sense of the constitution. जो कि ये चीज़ है कि अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन जा रही है। सो अगर गवर्नमेंट अकाउंटेबल नहीं रहेगी, अगर गवर्नमेंट पर क्वेश्चन नहीं किए जा सकते तो गवर्नमेंट फिर अपनी मनमानी करेगी। अगर फिर उससे कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछ सकता, ना ही किसी उसके आखिर, ना ही उसकी डेवलपमेंट में, ना ही जो वो डेवलपमेंट कर रही है या जो काम कर रही है, या लास्ट टू थ्री मंथ में उसने भी जितने भी का, काम किए हैं, जितने भी डेवलपमेंट किए हैं, तो उन पर कोई भी क्वेश्चन नहीं खड़ा कर सकता। इस वजह से वो ए, एक अगेंस्ट सेंस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हो जाती है और इससे पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी भी थोड़ा हर्ट होती है। सो आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगर आपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the UPSC library and press the bell icon for more updates. धन्यवाद।